कभी बंद हो गन सिलसिला जो बिगाड़ लो कभी बंद हो गन सिलसिला कभी बंद हो गन सिलसिला जो बिगाड़ लो कभी बंद हो गन सिलसिला जो बिगाड़ लो कभी बंद हो कभी बंदगो गनसे सिला जो बिगाड़ ना हो बिगाड़ दो अब अजीजो हुसाइन के या कुवत बाजू की बात है अब इसमें खामोश ने रहेंगा सिफ दो बना भजात पीश कर रहा हुआ है अब इदहर मतवज्जह हुआ हूं मतवच्चे हो मौला बास की बात ये बंद दो बंद हैं बतोरे खास मुला दो फ़रमें मौला बास देखार देरे मुलतजा सेहरा बेता देरे तेरे मुलतजा सेहरा बेता मजियत देरलकबीर समात अल्लाम अशेख बशीर रसाइन जफीर के दफ्तर से हमें बहुत सारी सहूलत हैं और उने की वज़ा से आज ये दिशन मुनखिद है आज उनकी नमाहिंदगी करते हुएं वज़त लिसलाम बल्मसलिमीन बल्के मुजाहिद दौरां जिस तरीके से वो आलुम है इनकी हालत ये है शेख अलियों नजफी साब तश्रीफ ला रहे है कि परसों हम लोगों ने जशने जानबे कुबरा मुनाखिद किया अज़रत अबास के हरम में परसों पेरिस के अमबेजडर यहां आए थे उन्हों ने से मुलाखात की तो इन्हों ने कहा कि मेरी तबियत नासाज़ा और वागई लेकिन डिप ले यानि पानी चड़ने के बाद में वो हमारे यहां तश्रीफ ले आए और बीबी जानब की मदा की और हमारे साथ शामिल रहे मैं उनका इस्तेफाल करता हूँ नारे तक्बीर नारे रिसाला नारे है गरी और इनके साथ अलागई लबासिया के जिम्मेदारान में हाज तलाल अलाबीर और सेद अकील यासरी हमारे दर्मियान मौजूद है मैं उनका भी इस्तेफाल कर रहा हूँ मंगलावर के सरदमीन से कुबरा कास्ट्रक्शन अलहाज सेद हैदर जजजी सहाब तर्शीफ लेया मैं उनका इस्तखबाल करता हूँ तवाम मौवनिन इस्तखबाल करते हैं मर्जित दिनलकबीर अशेख बश्यर नजफी के चेश्मोचराग और फरजन अशेख अलियो नजफी सहाब मैं उनका इस्तखबाल करता हूँ और जिनाब विखार सुल्दानी सहाब विखार सुल्दानी सहाब सर्म्जारी शेए मैं अपने मता कास्व सिल्दा जारी रखे नारे है बनी यह आखरी बन मुलाज़ा फरमाए बतार खास मौला अबास के हवजा से यह आखरी गो बन अब मतवज़े हो मुलाज़ा फरमाए वो जो शेरी था सरे अलकमा जिसे तुम समझेते हो सो गया वो जो शेरी था सरे अलकमा जिसे तुम समझेते हो सो गया चल मानता हो के सो गया जो बिगाल ना गो बिगाल वो जो शेरी था सरे अलकमा जिसे तुम समझेते हो सो गया वो जो शेरी था सरे अलकमा जिसे तुम समझेते हो सो गया चलो मानता हूँ के सो गया जो बिगार नागो बिगार लो वो जो शेरता सरेल कमा जिसे तुम समझेते हूँ सो गया चलो मानता हूँ के सो गया जो बिगार नागो बिगार लो चलो मानता हूँ के साथ दिलेर था नहीं उसके नामों में जिहर था वो जबाई था नहीं उसके नामों में जिहर था है उसी के कबजे में अलका मा जो बिगार नागो बिगार लो है उसी के ने कबजे में अलका मा मुझे मारना हो तो मारता मेरा हो पकार गया या हुसेंd मुझे मारना है तो मारता मेरा हो पकार गया हुसेंd मैं चला हुँ जानी बेकर बला जो बिगार लो मैं चला हुँ जानी बेकर बला बादा या हुँ जे आ की लिगऑ — लबेक या हुसेंd लबेग या हुसेंड लबेग या हुसेंड लबेग या अबास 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 लबेग या बास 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 लबेग नजफ की मौजूदगी मैं कहना चाहूंगा थोड़ा सा जो मैंने मदर्सों की डाल लोटी खाई है सत्तरा साल चाउदा साल सुल्तान अलमदार इसमें और तीन साल मदर्सत लुए जेन में शायद इस नमत की शुद्बत से थोड़ी बहुत अरभी आई हो मुझाल खामुस और लुगार और फरहंग और दिशरी से कोई लेंदें नहीं है लेकिन इतना जानता हूं कि अरभी जबान में शेर के लिए चार सो अलफाज इस्तेमाल हुए है आखिर एक माना में चार सो लफजों का मतलब क्या हुआ लेकिन मेरे असातजा ने बताया शेर की अलग अलग कैभियात अलग अलग सिफाथ अलग अदाद अलग अत्वार अलग अलग कौालिटीز का नाम अरभी में अलग अलग रखा गया शेर जिस फुगत अपने शिकार को देखता है उसे हमजा कहते है चपड़ता है उसे जरगाम कहते है चीर के फारता है उसे हैदर कहते है लोरी लो हैदरी जस मौत वेड़ चुंगता है उसे हमजा कहते है